Hello doston, अगर आप भी ऑनलाइन काम करना चाहते हैं तो बिल्कुल aadhar supervisor bharti दो हज़ार चौबीस यहां पे आ चुकी है, जिसका आप सभी को बहुत ही बेसब्री से इंतजार था। तो यहाँ पर ऑल इंडिया जॉब है, यानी कि महिला आप कर सकते हैं अप्लाई और यहाँ पर जो पुरुष हैं वो भी कर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों के लिए हैं। पूरे इंडिया में ये भर्ती चालू है। तो यहाँ पर अगर आप यहाँ पर बारहवीं पास हैं तो सैलरी यहाँ पर आपको लगभग बारह हज़ार के आसपास मिलेगी। सभी जिलों में ये भर्ती चालू हो चुकी है, आवेदन प्रक्रिया शुरू है। लास्ट डेट क्या है आपको इस video में बताने वाला हूं। आज ही अपना आवेदन कर देना है, क्योंकि बाद में यहां पर कोई भी प्रोसेस शायद काम ना करे। तो सबसे पहले आपको यहां पे ऑनलाइन आवेदन कर देना है। अगर आप बारहवीं पास हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही सुनहरा मौका है। तो आप सभी को सीधा आर्टिकल पर लेकर चलता हूं, वहीं पर आपको पूरी जानकारी बताता हूं। यहां पर आप लोग देखिएगा कि Aadhar operator supervisor vacancy दो हज़ार चौबीस सभी राज्यों में आधार सुपरवाइजर पदों पर निकली बम्पर भर्ती, बारहवीं पास जल्द करे आवेदन। तो पूरी जानकारी आप लोग यहां पर अच्छे से देख लेना कि सुपरवाइजर पदों के लिए यहां पर जो भी सी एस सी की तरफ से यहां पर एक नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसके लिए सभी बारहवीं पास अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। Aadhar Operator और supervisor पदों के लिए देश के सभी राज्यों में वैकेंसी निकली गई है और इस भर्ती के लिए देश के हर जगह से कोई भी कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकता है। इसके लिए कोई भी परीक्षा देने की जरूरत नहीं है, ये बिल्कुल सीधे भर्ती है। Aadhar Operator supervisor भर्ती के लिए आवेदन करने की Aadhar Operator supervisor भर्ती नोटिफिकेशन जारी होने की सूचना जो भी यहां पर के आधिकारिक वेबसाइट पर जो भी प्राप्त हुई है और इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। और नीचे आप लोग देखिएगा कि यहाँ पर जो आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दिया गया है, आवेदन करने के बाद सभी कैंडिडेट को उनके जिले में ही नौकरी दी जाएगी, जहां पर आधार जो भी डेटाबेस के मुताबिक काम करना होगा और जैसे आधार में करेक्शन करना आदि। बात करें इस भर्ती की आवेदन करने की अंतिम तिथि, तो सभी राज्यों में हेतु अलग अलग तिथि निर्धारित की गई है। अभी आपको पूरा प्रोसेस यहाँ पर आपको मैं बताऊंगा। ऑफिशियल वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर जाकर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अभी आपको पूरा स्टेप दिखाऊंगा। यहाँ पर हम बात करते हैं कि आखिर इसकी पात्रता एलिजिबिलिटी क्या होने वाली है। तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा कि Aadhar Operator supervisor भर्ती के लिए यहाँ पर जो पात्रता इस प्रकार से निर्धारित किया गया है, जो कि सभी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर उनकी उम्र सीमा अठारह वर्ष होना चाहिए। देश के किसी भी राज्य के कैंडिडेट इस भर्ती के लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं। साथ ही में supervisor सर्टिफिकेट होने चाहिए, यानी कि supervisor के लिए यहाँ पर आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। सभी उम्मीदवारों को अपने लोकल भाषा में कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज जरूर होना चाहिए। और यहाँ पर आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी यहाँ पर आप लोगों के सामने है कि Aadhar Operator supervisor भर्ती के जो भी यहाँ पर योग्यता की जानकारी नीचे दी गई है। सभी कैंडिडेट की मिनिमम क्वालिफिकेशन बारहवीं पास होना चाहिए और यहाँ पर two year I T I pass candidate भी फॉर्म को फिल कर सकते हैं। Matric plus three year polytechnic diploma होना चाहिए। यहाँ पर आप लोगों के सामने डिप्लोमा होना चाहिए, ये भी यहाँ पर पॉलिसी है। उसके साथ ही में यहाँ पर अपडेट बात करें Aadhaar operator supervisor requirement selection process यहाँ पर क्या रहेगा, तो सभी कैंडिडेट को फॉर्म भरने के बाद जो भी सी एस सी के तरफ से खुद संपर्क किया जाएगा। इसके बाद कुछ पूछताछ किया जाएगा और टर्म कंडीशन फुलफिल करने के बाद सभी अभ्यर्थियों इस भर्ती के सिलेक्ट कर दिया जाएगा, यानी सभी अभ्यर्थियों को इस भर्ती में सिलेक्ट कर दिया जाएगा। और यहाँ पर Aadhar Operator Supervisor की सैलरी की बात करें तो यहाँ पर Aadhar Operator Supervisor जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट को हर महीने सी एस सी की तरफ से यहाँ पर छः हज़ार से बारह हज़ार रुपये हर महीने दिया जाएगा। हालांकि ध्यान रहे, सैलरी को लेकर कोई भी आधिकारिक वेबसाइट पर घोषणा नहीं किया गया, लेकिन छः हज़ार से लेकर बारह हज़ार के बीच में आप सभी की सैलरी हो सकती है। और बात करें कि यहाँ पर आपको ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है तो उसके लिए यहाँ पर आप लोगों के सामने है इस भर्ती हेतु सभी राज्यों के अलग अलग तिथि निर्धारित की गई है। जैसे कि अगर आप आंध्र प्रदेश से हैं तो यहाँ पर आपकी जो डेट है तीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस है, असम की यहाँ पर तीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस है, बिहार की तीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस है। अगर आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं, आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश का हो गया तो यहाँ पर तीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस है। बगल में आपको अप्लाई लिंक मिल जाता है। ये लिंक आपको कहाँ से मिलेगा, डायरेक्ट वेबसाइट का, तो डायरेक्ट आपको टेलीग्राम पे लिंक डाल दूंगा, टेलीग्राम व्हाट्सएप चैनल पे, तो आप लोग वहां पे आसानी से क्लिक करके इस वेबसाइट पे जाकर अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो कर सकते हैं। जैसे कि मुझे उत्तर प्रदेश से करना है तो यहाँ पर जो अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन आता है यहाँ पे मैं क्लिक कर दूंगा साइड में। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पर देखिए मैंने टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल पे इसी प्रकार का लिंक दिया है। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे आप इसकी वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। टेलीग्राम चैनल व्हाट्सएप चैनल का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। जहां पर आप लोग इस प्रकार से सी एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। यहां पर आपको अपना name, mobile number, email I D, PAN card number, date of birth, जो भी यहां पर सारा डिटेल फिल करेंगे। और यहां पर जो आपको कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा, सारा कुछ मेल फीमेल सेलेक्ट करके सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाएगा। और भी कुछ जानकारी यहाँ पर फिल करेंगे, उसके बाद आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप इसमें अप्लाई अगर आप लोग करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।